नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. बात करेंगे rewari की बड़ी खबरों के बारे में, तो वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले कि कसोला चौक के पास एक की मौत। आपको बता देता हूं, कसोला चौक के पास एक व्यक्ति पैदल जा रहा था और पीछे से एक व्यक्ति बाइक पर आ रहा था और उसने उसे टक्कर मार दी। हादसे के बाद आरोपित बाइक समेत वहां से फरार हो गया और जो व्यक्ति था उसकी मौत हो गई। इसके बाद कसोला थाना पुलिस ने आरोपित के खिलाफ केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर है कि इस व्यक्ति की बेटी हुई लापता। आपको बता देता हूँ, कोसली के एक, एक गांव है जहां पर एक व्यक्ति ने अपनी बेटी की गुमशुदगी की शिकायत कोसली थाने में दी है। शिकायत शिकायतकर्ता के अनुसार उसकी बेटी की उम्र लगभग सत्रह वर्ष थी और वह बिना बताए रात को अपने घर से चली गई थी। इसके बाद इधर उधर तलाश की लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला। इसके बाद जो व्यक्ति था उसने पुलिस को शिकायत दी और पुलिस को शिकायत में उसने बताया कि किसी अज्ञात व्यक्ति पर उसे संदेह है। मतलब उसने कुछ बताया होगा पुलिस को कि किसी अज्ञात व्यक्ति पर उसे संदेह है कि उसने उसे छुपा रखा है। इसके बाद अगली बड़ी खबर की ठीकरी पहरा लगाने के आदेश दिए। देखिए, लोगों की सुरक्षा के लिए चोरी वगैरह इन वारदातों को रोकने के लिए जिला उपायुक्त ने नौजवानों को ठीकरी पहरा लगाने के आदेश दिए ताकि वारदातों को कम किया जा सके या फिर बिल्कुल ख़त्म किया जा सके। ये कहा है कि जो ये वारदातें चोरी वगैरह बढ़ती जा रही है इनको हमें रोकना पड़ेगा किसी तरह, तो इसी के चलते ठीकरी पहरा लगाने के आदेश दिए गांवों के अंदर। इसके बाद rewari के सरकारी अस्पताल में बड़ी घटना। देखिए, rewari के सरकारी अस्पताल में क्या हुआ है आपको पूरी घटना बताता हूँ। देखिए, rewari के जो सरकारी अस्पताल है वहाँ पर शहर के आ, जो वहाँ पर देखिए क्या हुआ, वहाँ पे एक व्यक्ति था जो कि दवाई लेने के लिए आया था। एक युवक वहाँ आया और उसका मोबाइल लेकर फरार हो गया। इसके बाद गोकल गेट चौकी पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। शिकायतकर्ता ने पुलिस को शिकायत में ये बताया कि उसका भाई है कई दिन से बीमार है तथा बुधवार को वह मेरे साथ दवा लेने के लिए आया हुआ था। मेरा भाई अस्पताल की सीढ़ी नहीं चढ़ सकता था। उसने कहा कि उसका जो भाई है उस अस्पताल की सीढ़ी नहीं चढ़ सकता था, वो फो-, पर फ़ोन रखकर वो वहीं बैठ गया और उसके लिए दवाई उसका भाई लेने चला गया। इतने में ही किसी व्यक्ति ने उनके फ़ोन लेकर वहाँ से फरार हो गया। देखिए, सरकारी हॉस्पिटल के वहाँ आप सभी को पता है कि पुलिस चौकी भी है, लोग इतनी वारदातों को अंजाम दे रहे हैं, पुलिस का लगता है डर ही नहीं है किसी के अंदर। अब देखते हैं पुलिस आगे क्या करती है। rewari की जितनी भी बड़ी खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इसी के साथ धन्यवाद।